दोस्तों, हमारे चैनल ज्ञान भंडार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जानेंगे छिपकली भगाने के उपाय के बारे में। लेकिन दोस्तों, इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल में जो बेल आइकन है उस पर प्लीज क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। घर की किसी भी दीवार पर छिपकली घूमती है तो हमें दिक्कत होती है कि कहीं नीचे न गिर जाएं, खाने में न गिर जाएं आदि। हालांकि घर में छिपकली के होने से कीड़े मकोड़े, पतंगे, झिंगुर आदि नहीं रहते हैं, लेकिन छिपकली के शरीर पर गिरने का भय ज्यादा बड़ा होता है। मार्केट में छिपकली को भगाने वाले कई विषैले लिक्विड आते हैं, लेकिन ये लिक्विड आपके बच्चों या पालतू जानवरों को भी नुकसान पहुंचा सकते हैं। ऐसे में बेहतर होगा कि छिपकलियों को भगाने के लिए कोई gharelu upay किया जाए। इस वीडियो में छिपकलियों को भगाने के कुछ ही को फ्रेंडली gharelu upay बताए जा रहे हैं जो निम्न प्रकार है। एक, कॉफी पाउडर। कॉफी पाउडर को तंबाकू पाउडर के साथ मिला लें और इसकी छोटी-छोटी गोलियां बनाकर वहां वहां रख दें जहां छिपकलियां आती है। अगर छिपकलियां इस मिश्रण को खा लेगी तो वह मर जाएगी, वरना वह भाग अवश्य जाएगी। दो, नेप्थलीन गोलियां। नेप्थलीन की गोलियां एक अच्छी कीटनाशक होती है। इसे वार्डरोब, वॉश बेसिन आदि में डाला जाता है। इसे जहां भी रख देंगे वहां छिपकली नहीं आएगी। तीन, मोर पंख। छिपकलियों को मोर का पंख देखकर भ्रम हो जाता है कि यहाँ कहीं सांप है जो उन्हें खा जाएगा, इसलिए उसे देखकर वे भाग जाती है। मोर पंख को घर में किसी गुलदस्ते आदि में लगाकर रख दें, इससे छिपकलियां भाग जाएगी। चार, पेपर पेस्टिसाइड स्प्रे। पानी और काली मिर्च के पाउडर को मिला लें और एक पेस्टिसाइड तैयार कर लें। इसे अपनी किचन, कमरों और बाथरूम आदि जगहों पर छिड़क दें। इससे छिपकलियां भाग जाती है क्योंकि काली मिर्च की तीखी गंध उन्हें अच्छी नहीं लगती है। पाँच, बर्फ वाला ठंडा पानी। बर्फीले पानी को छिपकली पर स्प्रे कर दें, इससे उसको ठंडा लगेगा और वह भाग जाएगी। ऐसा कई दिन तक लगातार करें ताकि वह घर ही छोड़ दे। पानी डालने के बाद छिपकली गिर जाए तो उसे डस्टबिन में भरकर बाहर फेंक दें। छह, प्याज। प्याज को स्लाइस में काटकर उसे धागे में बांधकर लाइट्स आदि के पास लटका दें, इससे वहां आने वाली छिपकली भाग जाएगी। प्याज में सल्फर ज्यादा मात्रा में होता है जिससे बुरी दुर्गंध निकलती है और छिपकली भाग जाती है। सात, अंडे के छिलके। अंडे के छिलके में कोई भी महक नहीं होती है जो छिपकली वो जगह छोड़ दे, लेकिन छिपकली मानसिक रूप से सोचती है कि इस क्षेत्र में कोई और बड़ा जीव आकर रहने लगा है, इसलिए वह उस स्थान को छोड़ देती है। अंडे के छिलके को तीन चार सप्ताह में बदलते रहें। आठ, लहसुन। एक स्प्रे बॉटल लें, इसमें प्याज का जूस और पानी भर लें। इसमें कुछ बूंद लहसुन के जूस की मिला लें और अच्छे से मिला लें। अब इसे घर के हर कोने में छिड़क दें। जहां जहां छिपकली सबसे ज्यादा आती है वहां भी छिड़क दें। आप चाहें तो लहसुन की कली भी रख सकते हैं, इससे भी छिपकलियां दूर भाग जाती है। दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि हम आपके लिए ऐसे ही अच्छे वीडियो लाते रहे। धन्यवाद।